स्वागत है आपका पाई क्लासेज में। आज का हमारा टॉपिक Class 9 के लिए Chapter 11 Exercise 11.2। देखो 11.1 में हमने बेसिक कंस्ट्रक्शन सीखी थी, कुछ एंगल्स बिना प्रोटेक्टर की हेल्प के बनाने सीखे थे, किसी लाइन को कैसे हम टू पार्ट्स में डिवाइड करते हैं परपेंडिकुलरली वो सीखा था, एंगल को टू पार्ट्स में डिवाइड करना हमने सीखा था। अब 11.2 इसकी लास्ट एक्सरसाइज है, इसमें दो ही तरह के क्वेश्चन हैं। आइए उनमें से सीधे एक्सरसाइज ही करते हैं क्योंकि एग्जाम्पल एक ही दे रखा है और एग्जाम्पल जैसा सवाल हमारा है क्वेश्चन नंबर 4। तो मैं क्वेश्चन 4 तुम्हें समझा देता हूँ, एग्जाम्पल इसमें तुम अपने आप कर लेना। तो देखो क्वेश्चन नंबर 1 कह रहा है, एक तो हमें बेस दे रखा है ट्राइंगल का 7 सेंटीमीटर बीसी, इस बेस में एक एंगल दे रखा है, वो एंगल बी भी हो सकता है, एंगल सी भी हो सकता है। तो एंगल बी दे रखा है 75 डिग्री, और इसके अलावा जो दो साइड हमारी बच गई वो दो साइड अलग अलग नहीं दे रखी, उनको ऐड करके उनकी लेंथ हमें दे रखी है। तो इसके अलावा साइड कौन कौन सी बच गई, A B plus A C, उनकी एक साथ लेंथ दे रखी है। तो अब कहता अब ट्रायंगल बनाओ, कैसे बनाओगे देखो ध्यान से समझना, और मैं मेथड एक ही बार बताऊंगा आपको, अगर कहीं भी डाउट हो तो वीडियो को बार बार रिवाइज करके रिवर्ट करके देख सकते हो। तो सबसे पहले जो हमें बेस दे रखा है उसको हम लेंगे, बीसी कितना 7 सेंटीमीटर। देखो इनमें स्टेप वाइज मार्किंग होते हैं, अगर किसी ने इतनी लाइन भी सही बना दी ना तो आधा पौना नंबर उसको जरूर मिलेगा अगर 4 नंबर का क्वेश्चन है। अब इसके बाद हम एंगल कौन सा दे रखा है, बी या सी। अगर बी भी दे रखा है तो बी पे एंगल बनाएंगे, सी दे रखा है तो सी पे एंगल बनाएंगे। कितने का बनाना है, 75 का। 75 का हमने लास्ट एक्सरसाइज में बनाना सीखा, क्या होता था 90 और 60 का हाफ, तो यानी पहले 90 का बनाएंगे फिर 90 और 60 का बाइसेक्ट करेंगे। तो यहाँ पर प्रकार की नोक रखना, कुछ प्रकार खोल लेना, ऐसे आर्क लगा दी, उतना ही खोला रहने देना। अब प्रकार की नोक कहाँ रखनी है, यहाँ पर। तो पहला ये कितना होता है 60, फिर ये कितना होता है 120। अब 90 का बनाने के लिए एक आर्क यहाँ से और एक आर्क यहाँ से, तो ये बन गया हमारा 90 का एंगल, यानी कि ये 90 वाला पॉइंट आ गया। अब 90 वाला पॉइंट ये है और 60 वाला ये है। अब इन दोनों को बाइसेक्ट करेंगे हम, तो इन दोनों को बाइसेक्ट करके जो लाइन आएगी वो हमारा 75 डिग्री का एंगल होगा। उतना ही प्रकार खुले रहने देना, प्रकार की नोक एक बार यहाँ रखी, ये इसी आर्क को आगे बढ़ा देना और एक बार ऐसे। तो ये जो लाइन आई है इसको इससे मिला दो और आगे बढ़ा दो जितनी भी तुम इसको बढ़ा सकते हो, ठीक है। अब <clears throat> ए बी प्लस ए सी हमें कितना दे रखा, 13 सेंटीमीटर। तो यहाँ पर स्केल से 13 सेंटीमीटर दूर एक पॉइंट हम ले लेंगे, उस पॉइंट को हम मानेंगे एक्स। तो ये कितना है हमारा 13 सेंटीमीटर, तो ये पॉइंट आ गया एक्स। यहाँ तक सबको क्लियर है, ठीक है। अब नेक्स्ट, ये जो पॉइंट हमने लिया इसको जो अगला पॉइंट बचा हुआ है सी, उससे हम इसे मिला देंगे।
तो यहाँ तक कोई प्रॉब्लम, कोई प्रॉब्लम नहीं, लेकिन अभी हमारा ट्रायंगल नहीं बना है। अब अगला स्टेप क्या होगा, हमने इसको मिला दिया। अब ये जो लाइन आई है इधर वाली, ठीक है, इसको हम टू पार्ट में डिवाइड करेंगे। तो लाइन को हम टू पार्ट में कैसे डिवाइड करते थे, 11.1 में सीखा है कि लाइन ले लो, प्रकार को उस लाइन की लेंथ से आधे से ज़्यादा खोलकर एक आर्क इस साइड, एक आर्क इस साइड, एक पॉइंट से, फिर दूसरे पॉइंट से ये काम करना है। देखो जैसे ये लाइन है तो इसका आधा लगभग यहाँ है, तो यहाँ तक खोल लो। तो सी से हमने आर्क लगाया, एक इधर और एक इधर। अब यही काम हम एक्स से करेंगे, एक आर्क इधर और एक आर्क इधर, मिला दो, डॉटेड मिलाना इसको। तो यहाँ ये पॉइंट आ गया, और ये पॉइंट क्या आया है, यही हमारा पॉइंट ए है, इसको हम इससे मिला देंगे। तो ये जो ट्रायंगल बना है ना, ये वाला, ये है हमारा रिक्वायर्ड ट्रायंगल ए बी सी। इस लेंथ को और इस लेंथ को स्केल से नाप के देख लेना कितनी आएगी, 13 सेंटीमीटर ही आएगी। एक तो देखो जो हम कंस्ट्रक्शन बनाते टाइम गलती करते हैं, आप कंपास में पेंसिल लगा लोगे, उसको लेवल नहीं करते, या तो पेंसिल बहुत मोटी है, शार्प नहीं है, तो इन चीज़ों का ख्याल रखो। कंपास जब तुमने खोल लिया तो वो अपने आप बंद नहीं होना चाहिए, लूज नहीं होना चाहिए। थोड़ी सी भी गलती अगर तुमने कर दी तो हमारी कंस्ट्रक्शन गलत हो जाती है, तो इन चीज़ों का ध्यान रखना, ठीक है। अब इसके जैसा ही क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 5, उसमें क्या रखा है, बेस दे रखा है। बेस कितना, 12 सेंटीमीटर। अब कहता है राइट एंगल ट्रायंगल है, तो जैसे यहाँ पर बेस देकर एंगल दे दिया, उसने एंगल नहीं दिया। अब क्योंकि राइट एंगल ट्रायंगल है तो 90 डिग्री का एंगल बन जाएगा। फॉर एग्जाम्पल ये बी सी है, अब यहाँ 90 डिग्री का एंगल बना लेना, तो यहाँ तो 75 का बनाया था, थोड़ा टफ था, तो 90 डिग्री का तो बड़े आराम से बना लोगे। बाकी जो दो साइड बची हैं, बाकी दोनों साइड, उसका सम दे रखा है 18। तो अभी जैसे हमने यहाँ से 13 सेंटीमीटर दूर लिया था एक पॉइंट, ऐसे ही यहाँ से हम 18 सेंटीमीटर ले लेंगे, इसको मिला देंगे। अब इसका क्या करेंगे, परपेंडिकुलर बाइसेक्टर, आर्क इधर यहाँ से, फिर आर्क इधर, ये मिलाया तो ये पॉइंट आ गया हमारा ए, इसको इससे मिला दो तो ये ए बी सी, ये जो हमारा ट्रायंगल आया, this is your required triangle, ठीक है। तो दो क्वेश्चन हो गए, कौन कौन से, 1 एंड 5। अब हम क्वेश्चन करेंगे क्वेश्चन नंबर 2 और 3, बिल्कुल सेम टू सेम है। मैं 2 बताऊंगा, 3 तुम अपने आप करोगे, ओके। देखो क्वेश्चन नंबर 2, ये 1 जैसा ही है, थोड़ा सा डिफरेंस है। एक तो बेस दे रखा है, बेस दे रखा है बी सी 8 सेंटीमीटर, बेस का एक एंगल दे दिया बी 45 डिग्री, और अब की बार बाकी दो साइड का सम नहीं दे रखा, अब की बार बाकी दो साइड का डिफरेंस दे रखा है, लेकिन बनाने का मेथड बिल्कुल वही है, उसी मेथड से हम इसको बनाएंगे। ये दे रखा है 3.5 सेंटीमीटर, ठीक है। सिर्फ क्या डिफरेंस आ गया, यहाँ पहले प्लस दे रखा था, अब यहाँ माइनस दे दिया है, लेकिन बनाने का मेथड वही है। तो सबसे पहले वही बीसी ले लो, एट सेंटीमीटर। अब बी पर हमें एंगल बनाना है 45 डिग्री, तो 45 कैसे बनता है, 90 का हाफ, तो पहले 90 बनाएंगे जैसे उसमें बनाया था हमने, यहाँ से कंपास से आर्क लगाई, फिर उतना ही खुला रहना आपका प्रकार की नोक यहाँ, ये पहली आर्क, ये दूसरी आर्क और ये आर्क 90 डिग्री। अब 90 डिग्री वाला पॉइंट ये है और 45 बनाना है तो दूसरा पॉइंट ये होना चाहिए क्योंकि हमें इन्हीं का हाफ करना है। तो एक बार आर्क यहाँ से, एक बार आर्क यहाँ से, तो ये हमारा एंगल आ गया 45 डिग्री का, ठीक है। अब इसके बाद हम क्या करते थे, ये वाली जो लेंथ दे रखी होती थी यहाँ से उतने ही डिस्टेंस पर एक पॉइंट ले लेते थे, तो ले लो यहाँ से। अब ये क्योंकि डिफरेंस है तो पास आएगी लेंथ, ये इसको एक्स मान लिया, इतना बिल्कुल सेम है। अब इस पॉइंट को इससे मिलाते थे, इतने में भी कोई प्रॉब्लम नहीं है। अब इसका क्या करते थे, परपेंडिकुलर बाइसेक्टर, कैसे, इसके आधे से ज़्यादा खोलकर एक चाप यहाँ से लगाई ऊपर की तरफ, एक यहाँ से नीचे की तरफ, एक यहाँ से लगाई ऐसे और एक यहाँ से लगाई ऐसे, लग गई। बस फ़र्क ये है कि अब जो इसका परपेंडिकुलर बाइसेक्टर पहले अंदर काटता था, अब ये ऊपर काटेगा, बस इतना फ़र्क है। वो ऑटोमेटिकली अपना आप हो जाएगा, तुम्हें कुछ करने की जरूरत नहीं है। ये हो गया, इसको तुम आगे बढ़ाओगे तो पॉइंट ए अब यहाँ पर आएगा। पहले कहाँ पर आ रहा था, इस पॉइंट से नीचे आ रहा था एक्स से, अब वो एक्स से ऊपर आएगा, बस इतना डिफरेंस है और कोई डिफरेंस नहीं है। अब इसको इससे मिला दो तो ए बी सी, ये हमारा रिक्वायर्ड ट्राइंगल है जो हमें बनाना था। अगला जो क्वेश्चन दे रखा है क्वेश्चन नंबर थ्री, बिल्कुल इसी के जैसा है, अपने आप करोगे, ठीक है। और मैं फिर से कह रहा हूँ, इन क्वेश्चन को जब करने बैठोगे तो वीडियो सामने चला लेना, तुम्हारे हाथ में कॉपी होनी चाहिए और पूरा ज्योमेट्री बॉक्स होना चाहिए। जैसे जैसे मैं लाइन बना रहा हूँ, जैसे जैसे मैं आर्क लगा रहा हूँ, बिल्कुल वैसे वैसे ही देख के लगाते रहो, तुम्हारी प्रैक्टिस भी हो जाएगी और साथ के साथ बना भी लोगे। फिर उसको बिना वीडियो देखे एक बार, एक या दो बार और बना के देखो, बिल्कुल आसानी से हो जाएंगे। इसमें से एक चार नंबर का क्वेश्चन आता है और एक छोटा क्वेश्चन भी आ जाता है एक या दो नंबर का, ठीक है। तो ध्यान से इसलिए सीख लो, दो ही एक्सरसाइज हैं, स्कोरिंग चैप्टर, और जैसे जैसे तुम इसको बनाते जा रहे हो वैसे वैसे इसकी कंस्ट्रक्शन लिख लो। अभी इस वाले में मैं तुम्हें कंस्ट्रक्शन बताऊंगा कैसे लिखते हैं, लेकिन अगर तुमने फिगर सही बनाया ना तो कंस्ट्रक्शन की तरफ कोई इतना ज़्यादा ध्यान देता नहीं है कि तुमने क्या लिखा है। देखो नेक्स्ट है कि एक ट्रायंगल बनाना हमें एक्स वाई जेड, तो X Y plus Y Z plus Z X, यानी कि उसका perimeter ये हमें दे रखा है 11 सेंटीमीटर। तो इस टाइप से बोल के भी दे सकता है वो, और ये भी कह सकता है कि perimeter of the triangle is 11 centimetre, एक ही बात है।
दूसरा और क्या दे रखा है, दो एंगल दे रखे हैं हमें, वाई थर्टी डिग्री और एक एंगल जेड नाइन्टी, यानी दोनों बेस एंगल दे रखे हैं, ठीक है। तो अब खाली बेस देखो, अलग साइड कोई भी नहीं दे रखी, ना तो एक्स वाई दे रखी, ना वाई जेड दे रखी, ना जेड एक्स दे रखी। जबकि इससे पहले वाले में क्या दे रखा होता था, एक साइड दे रखी होती थी, एक बेस एंगल और बाकी दो साइड का सम या डिफरेंस। लेकिन यहाँ क्या दे रखा है, तीनों साइड का सम और दो एंगल्स दे दिए इस बार हमें। तो ये वाली जो है perimeter, तो perimeter हम ले लेंगे नीचे, ठीक है। तो क्योंकि एक्स वाई जेड में है तो इसको हम ए बी मान लो, ए बी हमने कोई लाइन ले ली, कितनी ले ली, 11 सेंटीमीटर ले ली भाई, ठीक है, इतना क्लियर है। अब एक एंगल वाई थर्टी डिग्री, एक एंगल जेड नाइन्टी डिग्री, तो इधर हम थर्टी डिग्री बना लेते हैं। थर्टी डिग्री कैसे बनेगा, यहाँ पर कार की नोक रखो, खोलो, पहला एंगल सिक्सटी, तो सिक्सटी ये और इसका हाफ करेंगे। तो पहले देखो जो एंगल हमें रिक्वायर्ड नहीं, क्योंकि हमें सिक्सटी का एंगल नहीं बनाना था, हमें जो एंगल बनाना है उसी को हम डार्क करेंगे, बाकी कोई भी लाइन हमारी आएगी उसे डॉटेड बनाया करो। अब इस एंगल का हमें बाइसेक्ट करना है, तो कैसे, एक बार प्रकार की नोक यहाँ रखेंगे तो ये आर्क लग गई, एक बार यहाँ रखेंगे तो ये आर्क लग गई। अब इस लाइन को ऐसे आगे बढ़ा दो, ठीक है। तो ये एंगल था हमारा थर्टी, जो कि हमें चाहिए भी था। दूसरी साइड हमें जेड बनाना है नाइन्टी डिग्री, तो नाइन्टी डिग्री तो हमें बनाना आता ही है, अभी हमने दो बार बनाया है। तो प्रकार की नोक यहाँ रखी, आर्क लगा दी। अब प्रकार उतना ही प्रकार खुला रहने देना, प्रकार की नोक पहले यहाँ रखी, ये सिक्सटी बन गया, अब यहाँ रखी, ये वन ट्वेंटी बन गया। अब एक आर्क यहाँ से लगा दो, एक आर्क यहाँ से लगा दो, क्योंकि सिक्सटी और वन ट्वेंटी का हाफ जो होता है वही नाइन्टी होता है, ठीक है। अब हमें डायरेक्ट नाइन्टी ही चाहिए था, तो डायरेक्ट नाइन्टी हमारा बन गया है, ये रहा, ठीक है। आ गया हमारे पास ये। अब हम क्या करेंगे इसके बाद, इनको आगे नहीं बढ़ाना ज़्यादा। अब ये जो हमारे एंगल बनाने थे, ये एंगल बना लिए हमने। अब इन एंगल का भी हाफ करना है, इन एंगल को भी बाइसेक्ट करना है। ये तो अभी हमारे रिक्वायर्ड एंगल बने हैं, थर्टी बन गया और नाइन्टी बन गया। अगला स्टेप है इन एंगल को भी हमें बाइसेक्ट करना है। जैसे इसको बाइसेक्ट करना है नाइन्टी को, तो ये पॉइंट है और ये पॉइंट है, यहाँ से हम बाइसेक्ट करेंगे। यहाँ पर प्रकार की नोक रखी, ये आर्क लगा दी, यहाँ पर प्रकार की नोक रखी, ये आर्क लगा दी, तो ये बन गया जी एंगल। ये हमें साइड आगे तक बढ़ानी है। ऐसे ही इसको भी, तो एक पॉइंट ये है, एक पॉइंट ये वाला है, तभी तो बाइसेक्ट होगा। यहाँ से आर्क लगाई ये, यहाँ से आर्क लगाई ये, ये इसको कहीं ना कहीं जाकर मिलेगा। तो ये जहाँ भी मिल रहा है ना, ये क्योंकि वाई एंगल नीचे बन गया, जेड एंगल नीचे बन गया, तो ये हमारा पॉइंट आएगा एक्स, किसका, एक्स वाई जेड का। यहाँ तक हो गया क्लियर। सबसे पहले हमने ये वाला एंगल बनाया, एक साइड। फिर हमने ये एंगल बनाया, सबसे पहले तो लाइन ली थी। अब कंस्ट्रक्शन देखो कैसे लिखेंगे, draw a line A B equal to eleven से इलेवन सेंटीमीटर, ठीक है। Draw a angle thirty degree at point A, या ड्रॉ लिखो या कंस्ट्रक्ट लिख लो। Construct an angle at point B equal to ninety degree, bisecting the angle of thirty degree, bisecting the and bisecting the angle of ninety degree, they meet at point X. यहाँ तक ये कंस्ट्रक्शन हो गई। अब देखो दो हमारे को लाइन मिल गई है, एक तो कौन सी बी एक्स और एक ए एक्स। अब इस बी एक्स और ए एक्स का वो बाइसेक्ट करेंगे किसको, लाइन को। कैसे, अब इस लाइन को कैसे बाइसेक्ट करें, इसके आधे से ज़्यादा कंपास खोलेंगे तो एक बार पॉइंट, एक पॉइंट ये है और एक पॉइंट ये है। एक बार यहाँ से आर्क लगाई इधर और एक बार यहाँ से आर्क लगाई ये, ठीक है। तो ये हमारा पॉइंट आ गया एक, जहाँ पर ये नीचे वाले को काटेगा। अब ऐसे ही एक पॉइंट हमारे पास ये है और एक पॉइंट हमारे पास ये है, तो यहाँ से आर्क लगाई ये और एक आर्क नीचे लग गई, यहाँ से आर्क लगाई ये और एक आर्क नीचे लग गई। अभी एक पॉइंट ये आ गया हमारे पास, ये एक्स है, ये वाई है और ये जेड है। तो ये हमारा एंगल देखो, ये अपना आप ही 90 डिग्री आ गया, ये अपना आप ही 30 डिग्री आ जाएगा, बाकी जो भी। तो ये जो बीच में एंगल ट्रायंगल बना X Y Z, this is our required triangle, ठीक है। अब आपको मेथड समझ में आ गया होगा। अगर एक बार में अभी क्लियर ना हुआ हो तो इसी वीडियो को बार बार चला के देखो और इस वीडियो के साथ साथ ये कंस्ट्रक्शन तुम्हें करनी है। इसी के जैसा क्वेश्चन है, एग्जाम्पल जो दे रखा है एग्जाम्पल वन, एक ही एग्जाम्पल दे रखा है, वो एग्जाम्पल तुम अपने आप बना के देखो, बिल्कुल इसी के जैसा क्वेश्चन है। बस इतना ही सब कुछ था इस चैप्टर में। उम्मीद करता हूँ तुम्हें कंस्ट्रक्शन वाला चैप्टर बहुत अच्छा लगा होगा, खासतौर पर तब ज़्यादा अच्छा लगेगा जब तुम मेरे साथ साथ ये सारी Constructions करोगे। तो हमारे वीडियो को अब क्या करना है, लाइक करना है, शेयर करना है और सब्सक्राइब करना है। धन्यवाद।